जी करता है गर वो बला में जो बुझरा है कोई बतार बहुत दिनों से नहीं है रोए कोई तो हमको रुलबाए राबी ने छेडी है रिबायत हर कोई ये सुनता जाए गम से चाहे फटे कल जाए आए आप्रों में आशु आए प्यारे मोहमद इस दुनिया से जैसे ही परदा फर्वाए हज रत दी भी भात मजहरा और यली भी रहना पाए भाई को भी कपर के अंदर जब सबीर सुलाब तर आये के हुसेन अकेले रह गए दिल ना दून का घब राये के हुसेन अकेले रह गए नाना भाई अमा बाबा जब जब भी उनको याद आए अकसर जाके कपर पे उनकी कूब से सक्कर अस्क बहाई फिर कूपा के कलमा गोले कूपा में उनको बुलवाई पे अत्का मसला यठिका था चालम थे कूपा में चाय हजरत ने ये दिल में सोचा पीन पे कोई हर पे न आई इसलिए भाई मुसलिम को पेबा से कूपा भिजवाई कूपाया कर हजरत मुसलिम आल यहां का बहकर पाया जाए हाना तेह बहकर खत को लिख कर उन्हें बुलाई आ जाए हाना तेह बहकर खत लिखवा कर कूपा भाले बदल गए थे एकदम हाई मुसलिम पे बो जुल्म किया था देख जिसे धर्षी थर्राई घेर लिया उनको जालिम ने और उन पर तलवार चलाए एक नहत्य को बो जॉल्म कत्रा कत्रा कून बहाई दीन के दुसमन थे वो जालिम तीर भी वो उन पर पर साई वो सब थे तादादम कापी और अकेले मुसलिम हाई दीर तवर की अलगारों को कब तक सहते जहना पा जखमों से तन बदन चदा था छोड़ गए दुनिया को हाई जखमों से तन बदन चदा था मुसलिम के दो नन्हे बच्चे साथ में थे बाबा के आई बाप की हालत देख के बच्चे दोनों का भी अस्त बहाई अपनी जान बचाने को दोनों एक जाड़ी में आई आखों से यांसु जारी थे लेकिन थे वो खुद को चुपाई पेड़ की वो जाड़ी थी जिसके नीचे पानी बेहता जाए वो एक मीधी नहर थी जिसका पानी घर घर में कामाई पानी भरने को एक ओरत आई अपना घड़ा उठाई उसने देखा पानी के उपर जारी से जब उने निकाला गर के मारे वो थराई रोते थे वो दोनों बच्चे हिचकी लेकर हाए हाए चांद सा चहरा देख के उनका उस ओरत ने गले लगाया तू पोंच प्यार से उनके सर पे उनके हाथ फिराए किसके बेट हो तुम दोनों पूछाए उनको लिपटाए मसलिम के हम दोनों बेटे है ये वो दोनों बतला सेरे खुदा के हम पोते हैं और मदीना से हैं आए बाबा हमको छोड़ गए हैं जीने का अब नहीं उपाए बाबा हमको छोड़ गए हैं उस ओरत ने दिया दिलासा उसके घर वो दोनों आय घर या कर उसने सब किस्सा घर की मालकन को बतला आय सुनकर उन बच्चों की बात आसू थे आँखों में आय दर्द के मारे दिल रोता था और कलेजा मोह को आय प्यार से वो औरत थी उनको अपने सीने से चिपकाई खाना भी उनको खिलवाया फिर दोनों को दिया सुनाय रात में उसका सोहर आया घर अपने जो ठके ठकाई सारा दिन वो रहा परीसा उसने सारे हाल बताई सारा दिन वो रहा परीसा होज का था वो एक सपाही बच्चे उसके हां दिन आया भूडे रहा था यो बच्चों को ताके कुछ इना में बपाय डर से बीबी कुछ न बोली वो बच्चों को रही छुपाय सोच रही थी खाना खाकर जल्दी सो हर बाहर जाए खूखा से दोनों बच्चों को फिर वो देगी दूर भगाय लेकिन उनकी किसमत में तो और ही कुछ लिखा था हाई जो को उठे वो दोनों बच्चे बाब में उनके बाबाया आय सारा बदन था उनका जक्वी कून में थे वो खड़े नहाई सारा बदन था उनका जक्वी बाब को देखा इस हालत में दो बच्चे रहना पाई सिस्ट की उनकी रुखना पाई रो रो कर वो सोर मचाई हार इस नाम का उस चालम का बच्चों को जा पकड़ा हाई पाल पकड़ कर उनका खीचा और कमाज उने लगा एक बेटा था हारस का भी वो बोला ये बीच में आए बाबा इन पे रिहम करू अब बहुत सतम है इन पे धाए हारस बोला जुप रह पर ना तेरा भी सर न उड़ जाए बापस फिर भी वो लड़ देखा ताके उनकी जान बचाए बापस फिर भी वो लड़ देखा गुसे में आगर हारस ने सर बेटे कया प्लूड़ बीबी और कनीजज दोड़ी उन्हें भी मारा दिया मिटाए अपने घरवालों का कातिल कैसे रहंब उन पे खाए उन दोनों मासूमों को भी खैचिक फिर दर्या पे लाए ताके उनको जान से मारे ताके उनका खून बहाए वारस से वो दोनों बोले कर्या पे जब दोनों आए क्या मिल जाए गारे जाल में हम दोनों को मार मिटाए लेकिन उसने मारा उनको और दर्या मेला से बहाए लेकिन उसने मारा उनको हजरत मुसलिन की ये सहादत जब जब भी हमको याद आए हट जाए धर्ती का कलेजा दिल पारा पारा हो जाए और उनके बच्चों की सहादत कून के आज़ू हम रुलाए दूर पतन से उन लोगों ने अपनी अपनी जान गमाए जाल में और यगीदी पर क्यों मौला ना भटकार गिराए कूफा के जाबिर कातिल पर तरस कभी भी उसे नयाए उनको दे रिहमत भी सलामी उन्होंने अपने लहू बहाए जिन्होंने अपने सर दे कर भी दीने नभी किसान बचाए जिन्होंने अपने सर दे कर भी उधर जो मुसलिम का खत पहुचा अजरत ने बिस्तर बंदवाई अज में सफर था उन पे लाजिम सफर या धूरा क्यों रह जाए जैनब से बोले बे आकर हम जाते हैं देश पराए चलना हो गर कूफा उसको साथ हमारे वो भी आए घरवालों को साथ मिले कर हम जाने का मन पनाए तनहा रह जाएगी सुग्रा क्योंके हैं बीमार बुहाए भाईया हम भी साथ चलेगे चैनब ने फर्मान सुना जाने से पहले वो अपने नाना की तुर्बत पे आ जाने से पहले वो अपने करके सलाम में अखीदत भोले नाना हम कूफा को जान लेने आये यहां इजाजत आप दुआ रब से फर्मा चूम के कबर नभी वहां से अम्मा की वो कबर पे आदे कर उनकी कबर को बोसा आप जहरा से फर्मा अम्मी हम जाते हैं कूफा सर पे बारे अलम उठाएं कबर मुवारक से सुनकर कैसे नाया वाजी आए जाओ हाँ पिछ खुदा तुमारा मुस्किल कोई पेस नया आएं कबर हसन पे चलते चलते उससे भी मिलने को आएं कबर हसन पे चलते चलते भाई की तुर्बत पे आके यस्क वोगत खुब वोई हसन की तुर्बत देख कहाजू कैसे ना गम से ठराई कैसे न अपने भाई पर वो अपना भाई प्यार लुटाई अपने भाई की खात रवो खूब दुआ रब से फर्माई करके फिर अबा का तसबुर हजरत अली की कब्र पे आया कर बोले प्यारे अबा हो जो इजाजा सफ्र को जाँ जिन लोगों ने दगा किया था आपसे उनके घर हो आँ दीन की अजमत है खत्री में कैसे ना हम उसे बचाँ दीन की अजमत है खत्रे में अलकिस्ता उन सब से मिलकर बापस जब वो घर को आई हजरत वानों और जेनब को चलने को तैयार बपाँ सुगरा थी बीमार मगर वो जाने को थी सोर मचाय रो रो के कहती थी बाबा मुझको भी ले चलिये हाई अपनी बेटी सुगरा को भी सब पीर महबत से समझाय तुम तो हो बीमार ये बेटी कहां चलेंगे तुम्हें उठाए हम जल्दी बाबस आएंगे या लेंगे तुमको बुलवा जल्दी से हो जाओ अच्छी छोड़े हुसेन मदीने को अब मक्के में तसरी पिहलाई करके तबा भेका बाब बोले या रब तेरे घर है आए तेरा करम हमेशा हम को सीरी राहों बेले जाए मेरे खून का हर एक कत्रा तीने महमद के कामा आए तेरी मरजी जैसा रख ते तु ही मारे तु ही जिलाए हर हालत में सुक्र है तेरा उफ तक भी ना जवाप आए मरते मरते भी ए मोला मुझसे ना सजदा छुट पाए बक्ते न जा भी तेरा कलमा मेरे होटों पे लिहरा आए फक्ते न जा भी तेरा कलमा उम्रा करके सारे हुसेनी खूफा के रस्ते पे आए पेगा में कुरियान लिये वो आगे आगे कदम बढ़ा रस्ते में एक सक्स मिला तो आपने पूछा कहां से आए बोला कूफे से आता हूँ मुसलिम का यूँ हाले बता होटे लरस्ते देखा गम से आखों में आजू थे आए मुसलिम और उनके बच्चोन अपनी अपनी जान गवाई जाम सहादत पीके उन्होन जन्नत में घर अपना पसाए खूफे वालों की गतार ही मेरी तो ना समझ में आए खूफे वालों की गतार ही यह सुन कर चसमें साफीरी कैसे ना या तू परसाए कैसे ना दिल पूट करोए कैसे ना बेचे निछाए उनका भाई गया है महरा और भती जिभी का माई अच्चा ये आदाज नहीं था दिले सोच के ढूबा जाए फिर अपने रिष्टेदारों से आपे रो रो कर फरवाए मोत के मुह में हम जाते है लोट के जो चाहे वो जाए कुछ ये सुनकर लोट गए थे कुछ ना फिर भी लोट के आए बाकी जो रह गए थे बोले जिकरे खुदा में खोया खोया काफ लाए बढ़ता ही जाए चलते चलते आखर एक दिन वो अपनी मंजिल पे आए कूफा जब वो काफल पहुचा बंद सब के दरवाजे पाए कूफा के गत्तार मुसलमा उनसे मिलने तक ना आया आए खोजे यजीदी के कुछ खोजी कर वो बला तक उनको लाए बिलकुल वो सुनसान जगह थी खेमा आप जहां लगवाए बेयत का परवाना लेकर उनकी खिदमत में वो आए हुक्म यजीदी को हजरत ने इबन जियाद करक कर बोला हम है तुम्हे समझाने आए हमसे बेयत कर लो पर ना मुस्कल है कोई बच कर जाए बोले हुसेन आजम उससे चाहे तो कुछ भी हो जाए हाथ नहीं हम सर दे देंगे पसंद अगर चे तू फर्मा लड़ने तू आया है लेकिन हम तो नहीं है लड़ने आजा कह दे सरदर से अपने कद्धी छोड़े हो समया दीने इललला पे कब जाओ कोई ना मर्दूद जमा जोर जवर्दस्ती करके बो काहे अपनी जान गवा जोर जवर्दस्ती करके बो खरी खरी ये बात सुनकर सारे खोजी लोट के आए गरिया को फिर खुला न छोड़ा जाके पहरा वहां बठाए गर्मी का दिन प्यासक मारे सब के हो से ठिकाने आए होटे है सूख जब आहे थी पानी पानी सब चिलनाए गोद का बच्चा प्यासक बारे तडप रहा था हाए हाए मा का तन भी सूख चुका था केसे अपना दूद पिलाए नन्ही सी माजूम सकीना बोली ए अब आस से आए चाचा हम इतने प्यासे हैं तम अंदर से बाहर आए चाचा हम इतने प्यासे हैं वाली सकीना कीना हालत ए अब आस से देखी जाए आखिर लेकर एक मस की जा तरिया पैबो भरने आए भर के जब मस की जा पलटे उनके कयामत तूटी हाए जाले में एक बाजू काटा मस की जा दूजे से उठाए दूजा भी जब कट गय बाजू सारा पानी बह गया हाए सीना फट गय बाजू कट गय खोडे से धर्टी पे आए गमे था के बाली सकीना खेमे के अंदर असगर की हालत जब कुछ बिगडी हाए खोड मे ले कर वो असगर को सामने उनमर धूद के आए और इसकम घर से पोले पानी दो बच्चे को पिलाई इसकी जान लबो पर आ गई प्यासा ही ना ये मर जाए और कहां असगर से अपने अपनी सूखी जुवा दिखाए छोटा सा छे माह का बच्चा कैसे सब कुछ कर दिखलाए बाप की बातों को भी समझे जैसा कह दे करके दिखा जालिम खोजे सामिन समझा बच्चे ने मोहम चड़ा जालिम खोजे सामिन समझा उन में था हुर्मला का मीना उसने भोरन तीर चलाई जो असगर के गले में आपकर छेद गाया था कुछ ऐसा हाई खून का एक दरिया सा जिसने एक जटके में दिया बहाई आखरी सिसकी ली बच्चे ने खून से अपनी प्यास बुझाए मा की गोद हुई है सून जी कैसे ना चीखे चलाई खून के आज़ रोक न पाया पेटे को बाहों में दवाई खेमे में कोहरा में तहर सूप सबने आज़ू खूब बहाई एकी धर अपास कलासा असगर को सब उधर उठाई एकी धर अपास कलासा जब भाई बेटे कलासा अपना कर खेमे में आई कासिम को देखा गुसे में हिद्मत में वो चचा किया आई कदमों में सर रख कर बोले रन की जाजत अब दी जाए कासिम को बुगले लगा कर पहले तो काफी समझाए मरने की न करो तमना भरी जवानी में तुम हाई कासिम बोले में सर के दिन मुझ पै मेरा बाप तिरा आई उनकी एजाबा जी देखी तो उनको वो हरम मिला अगद किया पहले कुबरा से फिर बोले अब तो किस जाए अगद किया पहले कुबरा से हरम से निकला कासम नोसाई अपने सर पे सहरा सजाई मास दूद और महरे मुझ जल बीबी से उसने बक्साई सामेने आपे बोली शकीना मुझ को पानी दियो पिलाए बेपानी के जुबा है सूखी दिल अंदर में बैठा जाए देकर उसे दिलाचा काशिम लस्कर का फिर से टकराए ऐसा उन पे किया था हमला कितने को तो मार गिराए एसे जरी बहादुर ते बो पढ़े पहलबा भी घबराए अरजक जेसे सह जोरों को मारा ऐसा खूम नहाए अरजक जेसे सह जोरों को हजरत पासिम ललते ललते दर्या के नजदीक जोहाद भेर के उस प्रासे को मारा पीरो तबर से हाई हाई बेबा हो गई हाई कुबरा मान दिया जूडी बढ़वा जन्नत में जब पहुचा नोसा जन्नत उससे मिलने आई जन्नत भी मीरा से है उसकी कोई क्या कब जा करवाए जन्नत के सरदार का बेटा पूचा दर्जा क्यों ना पाए दीने नभी किखा तिरी उसने सरधाल अपने है कटवाए हूरो गिल्मा और फरिस्ते क्यों ना उस पे पारी जाए हूरो गिल्मा और फरिस्ते जैनब के दोनन है बच्चे आउन महम्मद जो कहलाई मामू पई कुरवा होने को कौनों बच्चे दोड़े आई बोले इमामे आली उनसे कहा हो तुम लड़ने को आई छोटे छोटे बच्चे हो तुम जाते हो क्यों जाने गमाई बोले सहाधत की है तमना अब चाहे कुछ भी हो जाए मारेंगे या मर जाएंगे भागेंगे ना कभी भगाए मौला अली के हम हे नवासे रन में ये जाकर बतलाए मारा बहुत लईनों को भी अपनी गर्दन भी कटवाए मारा बहुत लईनों को भी तीरों की बोच्छार वो बच्चे कब तक सहते सेह ना पाई ए दस बारा साल के बच्चे आखिरी अपनी जान गवाई जैनव नई कह कर भेजा था जाले में पोजो फुस्त दिखाई दूधन बक्सेगी मा तेरी अगर जो रन से भाग के जाए खाक पे दोनों पड़े हुए फून तलत पत हाई हाई जैनव के चेहरे पे लेकिन इत्मी नान के रंग हिचाई कोई अपने लाल को रोए कोई पच्चाड नीर बहाई तू के सीमा है ये जैनव सबरे बफा तूने दिखला है तू के सीमा है ये जैनव मा की थे एक हजरत एकवर खिदमत में सब फीर किया है सब कुछ तो मिट गया है बाबा अब क्या होगा जी कर हाई सारे लोग गए है मार क्या कोई उम्मीद जगाए मेरे बदन पे अब तो बाबा सारे बोज सबनता जाए बोले अलिक राज दुलारे पेटे तुम अब तैबा जाओ उम्रे अठारह साल की बेटा क्यूं ही ना मैदा में गवाओ बहन मदीने में है तुम्हारी उसका जाके प्याही रचाओ ये भी फर्ज है तुम पे अकवर जाओ अपना फर्ज निभाओ ये भी फर्ज है तुम पर एकवरे जब उनसे ना मिली इजाजत वो अम्मा के पाश में आए प्यारी से बोले प्यारी अम्मा तुधे हमारा बक्सा जाए हमसे अच्छे भाई चटा थे जुन्होंने अपने सर कटवाए अच्छी तरह से देख लो मुझको सायद अब ना हम मिल पाँ ये सुन कर भी भी बानों तो रोई पच्छाडी सोर मचा जेके दुहाई नजप की बोली और जरा जादा चिला भूकी प्यासी मेरे लूगी मुस्क लिस पे कोई नया छोड़ के मुझको जाम सहादत क्यों पीने को जोर दिखाए छोड़ के मुझको जाम सहादत सर रख के मा के कदमों में हजरत अकवर ये फर्माई हम सब हैं अल्ला के आसिक मरने से फिर तो घब राए मा की खिदमत में फूपी को और बहन को लेकर आए सब से खुसामत की अकवर ने रन की इजाजत कोई दिलवाई अपनी मा के साथ वो अपने बाबा की खिदमत में आए कदमे मुबारत को फिर तूमा फिर में नत की अस्त बहाई समझाने पर भी जब यकवर सीधी राहों पेनाया आए बोले हजरत इमाम आली जाए अब भो रन को जाए बोले हजरत इमाम आली चाहित छेना हो सेन हर गजी अकवर मेरा रन को जाए बिलकुल ये हनसकल नभी है इस पे गोई हर पनया इस चहरे के सबब ही अब तक पेनाना के जीक दिखाए भी तो अब मिट जाएगा अब जीकर क्या होगा हाई मा का दिल तुक्डे तुक्डे हो आखों के रस्ते बेह जाए एक पल को भी दर्द थमिला एक पल को भी चेन नया बड़ी खुसा मद और मनत से रन की जाजत बोले पाए अल्ला हो अकवर के नारेस मेदा में घोडे दोडा आए अल्ला हो अकवर के नारेस आज में अकवर देखित सारे का फिर भाग तुमको दवाई एक घटके में उनको उमारा जो इनके रस्ते में आए लासों से में दव भर डाला एसा जो हर आप दिखाए पले पले सह जोर भी देखो इनके आगे टिकना पाई जो भी आया मद मुकाबिल उसको जहन्नम में पहुचा देखा जब ये हाल लईन तीर स्तमिन पे बरसाई पूरा बदन हुआ था छलनी इतने तीर बदन पे खाई सीने में ये तीर चुभातो गोडे पे ये देहना पाई सीने में ये तीर चुभातो गोडे से गिर कर धरती पर हजरत एक बार जबके आए हातों से तलवार न चूटी तर से कोई सट ना पाई दर्या खून का बह निकला था जमीन अपनी मांग सजाए देखे के खूनी नज्चारा अलक नके से अस्क बहाई भूरों गिल्मा और फरिस्ते देखे अपना जिगर दबाई कूफा के जल्रे जल्रे ने अकबर पे हैं प्यार लटाएं दूरे खड़े हैं सारे का फिर हों पे हैं उन पे अब तक छाएं जब उन सब को हुआ यकीतो उनकी लास को देखने आए जब उन सब को हुआ यकीतो पीर सबर तलवार लिये सब डरते डरते पास में आये रूह तो उनकी निकल चुकी थी पड़ा था उनका लासा हाई खुसे में वो भरे हुए थे लासा पर भी बार चलाए घोडे लेकर भी कुछ आये और उनके घोडे दोडाए घोडे से लासे को कुछ लाँ लास पर गुसा खुब दिखाए डर से भागे थे जिन्दे के मुर्दे पर हैं रोब जमाए हरम के अंदर और खेमे में मातम ही मातम छीछाए कोई अपना सीना पीटे कोई सिसकी अस्क बहाई कोई अपना सीना पीटे जब हम सकले बेगंपर भीरन के मेदा में कामाई यानि सहादत पाकर गोवी जन्नत में ही प्यास बुझाए कड्यल सा एक जवान कोई जिसके घर का मारा जाए कैसे ना बोरंजो अलम से पागल के जैसा हो जाए जीने में कुछ मजा नहीं था जीते जी मर कर दिखलाए छोड गए ते साथ यहां तो हर एक अपने और पराए गोदी का बच्चा भी चूटा और जवाबी हात चुडाए भाई भती जे नन्ने भाजे कोई भी रहने ना पाए भाई भती जे नन्ने भाजे जब सब फीर हुए थे तना दुल दुल को अपने हे लाए अब रन में जाएंगे खुद भी चाहे अब कुछ भी हो जाए खेमे से जैसे ही निकले सब सी जाजत लेकर हा इतने में इतको सिद्याओ कर पेटी का खत उन्हें थमाए एक एक जुमले को पढ़ पढ़ कर आसून के रुक ना पाए लिखा था यब याओ अप्पा बाजी की बारात सजाए कासिम भाई से कह देना अच्छा सारा जोडा लाय आपकी सुगरा ठीक है बिलकुल कम जोरी न जरा सताय आपकी सुगरा ठीक है बिलकुल रन में जाने से कुछ पहले वो बेटी को खट भिजवाए अल्ला तुमको रखे सलामत रन जो अलम न तुम्हे सताय कूफा में हम लुट गए बेटी कोई ना जिन्दा बच पाए बाजी तेरी हो गई बेबा खुल दे बरी कासिम न बसाए असगर ने भी साथ छोडा अब तु जूला किस जुला तेरे भाई जानव अकबर रन में जाकर लोट न पाए और मेरे अब बासन जाकर नहर पे बाजू कटवाए जैनब के दोनों बच्चोन जान लटा दी खून बहाए जैनब के दोनों बच्चोन हाल यहां का पुरा है बेटी क्या क्या हम तुम को बतलाई हमको भी अब दे दो इजाजत ताके हम मैदान को जाए लिखकर खत में हाली सारा कासिद को खत दिया थमाए और बोले जाकर सुग्रा को अच्छे से देना समझाए जाता हूँ अब रन को भाईया गम है खाली हाथ चलाए लूट लिया कूपा वालों ने तुम को कुछ भी दे ना पाए कासिद भी ये सुनके रोया उसके आसु रुक ना पाए कासिद के जाते ही फोरन वो मैदान जंग में आए कासिद के जाते ही फोरन पहुचे कतले गाहिम जब के वो अपना घोडा दोडाए खोज यजीदी से फरमाया जिसको लड़ना है वो आए मैं हूँ नवासा त्यार नभीका आप फिर भी ये सुनता जाए और अलीका मैं हूँ पेटा सोच के कोई भी टकराए उकबा भी चोपट हो जाए दुनिया में भी जेने न पाए जो मुझ से आएगा लड़ने सीधा वो दो जख में जाए लेकिन वो थे जालम चाविर केहना उनका माने न पाए दूर सही कूफा वालोने पीर से तम उन पे बरसाए दूर सही कूफा वालोने पीरों की परवाहिन की कुछ भोडे को उन पे दूराए साले पुंतिस्कों का फिर को आप जहन्नाम में पहुचाए फिर आई आवाज फलक से अब लो अपने हाथ उठाए बच्पन में जो किया है पादा को बादा तो अब न भिजाए हुक में रभी के फिर आगे सर अपना सब फीर जुपाए फिर अपने जिसमें अकदस पर लाखों जक में उन्होंने खाए खोडे से गिर पड़े जमी पर जखमों की जब ताब नला दुल-दुल भी ना समल सका फिर दिल के छट-पट करता जाए दुल-दुल भी ना समल सका फिर हाथों में फिर खंजर लेकर सिम्र लईना के से आई आप नमाज की हालत में थे चालम ने यो मों के पाई चड़ बेठा सिने के उपर और छुरी भी दिया चलाए कटने को सर कटा था लेकिन जुमले जो थे जुबा पे आई सुभाना रब यल्याला पोडे से भी छूट न पाई अपना सर दे कर हजरत में है दीने इसलाम बचाए उनका ये एहसाने से भी आज मुसलमा हम कहला जिकर सहादती संजोने सोने के में है रिकाड करा जिकर सहादती संजोने सोने के में है रिकाड करा आए सोने के में है रिकाड करा आए सोनो मो में नो ठ्याने लगाए सोने के में है रिकार्ड कराए